हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। क्या हालचाल है आप लोगों के? देखो आज मैं आपको jee main 2024 के लिए ना कुछ छोटी छोटी बातें बताने जा रहा हूँ, जिनको अगर आप फॉलो करोगे तो आप कम से कम समय में, अगर एक लंबे समय को देखो तो आप इफेक्टिव टाइम को यूटिलाइज कर पाओगे, मतलब टाइम होगा इफेक्टिवली उसको यूटिलाइज कर पाओगे और अच्छे रिजल्ट मिल पाएंगे। तो आज की जो हमारी जो टेक्निक है वो मेरी दो चैप्टर्स को लेके है, जो कि बड़े ही इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, जिनका नाम है आपका इंडेफिनिट integration एंड trigonometry. सुन के ही आपके चेहरे पे थोड़ी सी मुस्कुराहट हो रहा, डर आ गया होगा, सर कैसे चैप्टर उठा के ले आए हो, समझ में आता नहीं क्वेश्चन कैसा आ जाता है। ये बिल्कुल सही बात है। ये जो दोनों चैप्टर है ना, इंडेफिनिट integration खासकर, ये ऐसे चैप्टर्स हैं ना जिसमें आप कितने भी एक्सपर्ट हो जाओ, लेकिन जब क्वेश्चन आता है तो जब नहीं होता तो नहीं होता, इस तरह का सीन है इसमें। तो अपने को इससे कैसे बचना है और फाइनल में जाके कैसे करना है। देखो आपका थर्टी परसेंट तो होता है कि आपको जो tips एंड techniques जो क्लासरूम में जो मेथड पढ़ाए गए हैं वो आने चाहिए, जैसे क्वाड्रेटिक अपॉन क्वाड्रेटिक कैसे सॉल्व करेंगे, लीनियर अपॉन क्वाड्रेटिक, जो बेसिक बेसिक फंडे हैं, वन अपॉन स्क्वायर में जो साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर वाले टर्म होते हैं नीचे, उसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो एक तरीका तो ये हो गया कि आपको जो कॉपी वाले क्वेश्चन हैं जो आपके सर ने पढ़ाए हैं वो आपको आने चाहिए कि किस तरीके से वो होते हैं, वो आपका थर्टी परसेंट हो गया, क्योंकि डायरेक्टली उससे क्वेश्चन बहुत कम आने के चांसेस रहते हैं भाई। ओके, दूसरा होता है कि आप जब क्वेश्चन करोगे तो आपको एक्सपीरियंस हो जाता है कि अच्छा यहाँ पे ये मैनिपुलेशन लग रहा है, और बाकी थोड़ा बहुत हम मेरे गुरु कहते थे, बाकी थोड़ा बहुत जो है वो तो उस समय पर अगर आपको स्ट्राइक कर गया कि ये वाली चीज़ है तो बाकी तुक्का में चलता है। अच्छा ये आपने सोच लिया कि ये टी है तो ये डी टी बन रहा है, या कुछ मल्टीप्लाई करना होता है, कभी कुछ बाहर निकालना होता है, कभी किसी से डिवाइड करके टी बन रहा होता है, तो बड़ी लफड़े रहते हैं इसमें। तो इंडेफिनिट integration क्योंकि करना तो है अपने को, तो कैसे करें इसके लिए मैं आपको बताता हूँ, वीडियो कंप्लीट देखिए आप कैसे कर, किस तरीके से मेरी क्या स्ट्रेटजी रहती है। मैंने बोला कि आप मान लीजिए आपके पास एक एग्जांपल ले लो कि आप पी वाई क्यू सॉल्व कर रहे हो या जो भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, आप ना 150 क्वेश्चंस ले लो, एक एग्जांपल के तौर पे 150 ले लो, 200 ले लो। चलो मान लेते हैं आपने 200 क्वेश्चंस जो हैं वो डिसाइड किया है कि ये 200 क्वेश्चंस मुझको प्रैक्टिस करने हैं। ओके, अब आप क्या करो, इन 200 क्वेश्चंस को ना 3-4 दिन में खत्म मत करो। आप जनरली बच्चे क्या करते हैं, एक दिन में 30 क्वेश्चन 40 क्वेश्चन लगा दिए, सॉल्व कर देते हैं। इसमें आप ऐसा ना करें, इसमें क्या करें आप, इसमें आप 5 से 10 क्वेश्चन पर डे सॉल्व करें। आप मान लें कि मैं ना इसके, जैसे मान लीजिए आपने 5 क्वेश्चंस ले लेते हैं, बहुत ईजी टास्क ले रहा हूँ मैं आपके लिए, बहुत ईजी टास्क है ये, ईजीली हो जाएगा, बहुत ईजी टास्क है। 5 क्वेश्चंस, 5 टू 10 क्वेश्चंस, तो 5 टू 10 क्वेश्चंस ही मार्क करो आप। ओके, अब देखो अगर आप 5 क्वेश्चंस भी लेते हो तो एक महीने में आपके 150 क्वेश्चन होते हैं, एक महीने में आपके 150 क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। अगर आप 10 क्वेश्चन लेते हो तो 20 दिन में ये सॉल्व हो जाएंगे। मैं बोलूंगा आपने जैसे 5 क्वेश्चन उठा लिए, अब 5 क्वेश्चंस क्या करते हो आप, आप 5 questions per day, 5 to 10 questions per day solve कर रहे हो। ओके, अब इसमें क्या है, आप इसमें जैसे 5 क्वेश्चन ये वो सॉल्व कर लिया आपने, फिर से अगले दिन 5 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, फिर अगले दिन 5 क्वेश्चन कर लिए, सेम trigonometry का है। अब इसमें क्या होगा कि आपका जो मैनिपुलेशन है, जो trigonometry है, वो आपके दिमाग में 30 दिन तक रहेगा।
भाई आप डेली क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो या फिर हर next to next day solve कर रहे हो, वो अपने हिसाब से देख लो आप कैसे कब तक फिनिश करना है आपको। कोशिश करिएगा कि इसका रिवीजन आप जैसे jee main 2024 वाला जो है वो 24 जनवरी को मान लेते हैं अपन, 24 जनवरी को है, तो आप कोशिश करिए कि आप इसको करीबन करीबन आप 31 दिसंबर या 10 जनवरी तक सॉल्व करें। तो ओके, इस हिसाब से क्वेश्चन ले लीजिए, बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे और आपका टास्क भी खत्म हो जाएगा और लोड भी ज़्यादा नहीं पड़ेगा। पांच क्वेश्चन करने में मुश्किल से 15-20 मिनट लगेंगे आपको, पांच क्वेश्चन किए खत्म कर दिया, फिर अगले दिन आगे, फिर अगले दिन आगे पांच क्वेश्चन लेके। तो जो मैनिपुलेशन है वो आपके दिमाग में एक लंबे समय तक रहेगा। इसमें मैनिपुलेशन ही चलता है, किसको टी मानना है किसको डी टी मानना है। अगर आज आप अक्टूबर की पहली तारीख को सारे खत्म कर देते हो और फिर आप बोलते हो सीधे अब तो मैं जनवरी में ही देखूंगा, तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, फिर से आप क्वेश्चंस में फंस जाओगे। तो अगर फंसोगे भी तो वो धीरे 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 डे बाय डे फंसोगे, ओके, हैबिट पड़ जाएगी, ये, ये ऐसे करते हुए ये मैनिपुलेशन था, ये मैनिपुलेशन था, ये मैनिपुलेशन था। फिर trigonometry भी आप कर रहे हो, ज़्यादातर क्या होता है trigonometry और integration फंसा के मिला रहा होता है क्वेश्चंस को, कभी इसमें साइन से मल्टीप्लाई करना होता है, कभी कॉस को कॉमन लेना होता है, कभी रूट के अंदर कुछ मल्टीप्लाई करना है। तो इस तरह का मैनिपुलेशन। अब जब आप पी वाई क्यू सॉल्व करने जाओगे या कोई स्टैंडर्ड अगर आपके पास वर्कशीट है वो सॉल्व करोगे अगर integration trigonometry का, तो वो आपको एक बेनिफिट देगा। तो मेरा आज का जो था, आज का जो मेरा टेक्निक था वो integration trigonometry को लेके था। आगे वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा और चैप्टर्स के बारे में कि प्रोबेबिलिटी और पीएनसी को कैसे सॉल्व करना है, बाकी और एल्जेब्रा वाले पोर्शन में कैसे सॉल्व करना है, कौन से वाले पोर्शन पे क्या ध्यान देना है, ये मैं आपको बताते रहूंगा। तो चलो फिर मैं मिलता हूँ आपसे, ठीक है, अगले में। trigonometry का भी सेम है, ठीक है ना, trigonometry का भी सेम सीन है इस तरीके। एक्चुअली इन दोनों को मिक्स कर दिया जाता है, इन दोनों को मिक्स करके ना जब आपके सामने एक क्वेश्चन रखा जाता है जो कि काफ़ी डिफिकल्ट, खासकर सब्सटीट्यूशन, खासकर सब्सटीट्यूशन किसी को टी माना डी टी बन गया, और integration बाय पार्ट, दो चीज़ें मार्केट में बहुत चल रही हैं आज के टाइम पे, jee main की फेवरेट है। एक चल रहा है आपका सब्सटीट्यूशन, सब्सटीट्यूशन और एक चल रहा है आपका integration by parts, integration by parts. Integration by parts में जैसे एक्स वाला टर्म दे दिया और trigonometry वाला टर्म दे दिया, अब उसमें वो integration बाय पार्ट से सॉल्व हो रहा होगा, तो इन पर थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देके आप और क्वेश्चन सॉल्व करिए। जब आप जेई के क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आप देखोगे इन्हीं के क्वेश्चन ज़्यादा थे। ओके, तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में अगली tips एंड टेक्निक के साथ। तब तक के लिए okay, bye bye, take care. अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके बताइए।